Good morning students, welcome to the online classes of Adarsh Bal Niketan senior secondary school. आप सभी का क्लास टेंथ की एक और मैथमेटिक्स क्लास में वेलकम है। जैसे कि कल मैंने कुछ क्वेश्चंस आप लोग को होमवर्क में दिए थे लगाने को, है ना? आप में से कुछ बच्चों ने लगाए हैं, कुछ ने नहीं लगाए हैं। बात लगाने न लगाने की नहीं है, बात है ईमानदारी की, कितने आप ईमानदार हैं अपने साथ, ठीक है। और जिन्होंने नहीं लगाया, सही से नहीं लगाया या आज भी ईमानदारी से नहीं काम किया है, वो आज कोशिश करें, आज कंप्लीट करके दिखाएँ, ठीक है ना। आज क्लासेस ओवर होने से पहले, आज की आपकी जो भी क्लासेस है सारी सारी ओवर हो, उनसे पहले सबके क्वेश्चंस को सॉल्व करके दिखाएँ, ठीक है। तो कल हम लोग कुछ क्वेश्चन डिस्कस किए थे और एक मेथड डिस्कस किए थे, ठीक है। तो 3.1 में किसी को कोई डाउट है क्या? क्वेश्चन एक्सरसाइज 3.1 में क्वेश्चन पे
No sir.
No sir.
आ, कुछ स्टूडेंट को 3.1 में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में डाउट है, ठीक है। तो देखो 3.1 में फर्स्ट देख लो, जिन्हें डाउट है वो देखो। Aftab tells his daughter seven years ago I was seven times as old as you were then, ठीक है ना। आफ्ताब क्या कहता है, अपनी बहन से कहता है सात साल पहले आई मैं तुम्हारी एज का सेवन टाइम्स था as old you were then, जिस जो एज तुम्हारी थी उसका। यानी कि देखो आफ्ताब जो है अपनी बहन से कह रहा है कि सात साल पहले, आज से सात साल पहले आई वॉज सेवन टाइम्स, मेरी एज तुम्हारी एज की सेवन टाइम्स थी, ठीक है ना। तो देखो दो लोग हैं यहाँ पर, एक कौन, आफ्ताब, और दूसरी उसकी अच्छा डॉटर है, सिस्टर मैं सोचा, ठीक है, डॉटर, ठीक है, डॉटर। अब देखो सेवन इयर्स अगो, मान लो अभी इन लोगों की प्रेजेंट एज क्या है पता है क्या? नहीं। Seven years ago I was seven times as old you were then, ठीक है ना। तो सात साल पहले, एक तो प्रेजेंट की एज होगी इन दोनों की, इन दोनों की प्रेजेंट एज पता है क्या हम लोग को? नहीं पता। एक को एक्स मान लो, दूसरे को वाई मान लो। तो सेवन इयर्स अगो क्या हो जाएगा? सेवन इयर्स अगो क्या हो जाएगा? X minus seven and Y minus seven, ठीक है। आगे देखो क्या बोल रहा है, अब इन दोनों में रिलेशन बताया है, इन दोनों पार्ट्स में रिलेशन बताया क्या कि आफ्ताब जो है वो सात साल पहले भी बड़ा होगा अपनी बेटी से, आज भी बड़ा है, लेकिन सात साल पहले जो एज थी आफ्ताब की वो सेवन टाइम्स थी अपनी बेटी के, यानी कि Aftab age is seven times the age of her daughter. कब? सेवन इयर्स अगो।
ठीक है? इसका मतलब आफ्ताब की एज कितनी है? X minus seven is equal to seven times of y minus seven. ये हो गया पहला रिलेशन। ठीक है? उसके बाद क्या बोल रहा है? Also three years from now, आज से तीन साल बाद, थ्री इयर्स फ्रॉम नाउ, ठीक है ना? Three year three years from now you all will be in a class, you all will be in a college, है ना? Three years from now you all will be in a college, क्योंकि दो साल में ट्वेल्थ पास कर लोगे और फिर कॉलेज में चले जाओगे। From three years from now you all will be in college, ठीक है ना? इसी तरह तो थ्री इयर्स फ्रॉम नाउ यानी कि आज जो आपकी एज है उसमें तीन साल जोड़ोगे, तो also from three years from now I shall be three times as old as you will be. मैं थ्री टाइम्स ओल्ड हो जाऊँगी तुम्हारी एज के, ठीक है ना? I shall be three times as old as you will be, यानी कि तीन साल बाद इन लोग की एज क्या होगी? आफ्टर थ्री इयर्स। अगर अभी एज एक्स है तो तीन साल बाद क्या होगी? और ये हो गया। अब इन दोनों में रिलेशन दिया है, क्या दिया है? Three years from now I shall be, Aftab जो है वो थ्री टाइम्स ओल्ड, ओल्ड होगा अपनी डॉटर। तो x plus three is equal to three times of y plus three. बन गए दोनों इक्वेशन। ये रहा हमारा पहला इक्वेशन, ये रहा हमारा दूसरा इक्वेशन। दोनों को सिंप्लीफाई करिए और फिर ग्राफिकल मेथड से सॉल्व कर दीजिए। ग्राफिकल मेथड्स में सॉल्व करते वक्त एक बात का ध्यान दीजिएगा, जो मैं टेबल बनाता हूँ और तीन कोऑर्डिनेट्स निकालता हूँ, आप x की कोई वैल्यू मानते हो और y की निकालते हो, है ना? तो ये आपको करके दिखाना है, ऐसे नहीं कि आप x की वैल्यू जीरो लेंगे तो y की कैलकुलेट दिमाग में कर दिया, थोड़ा सा करके दिखाएँगे, क्योंकि ये क्वेश्चन तीन चार नंबर में बड़े क्वेश्चन में आता है, छोटे क्वेश्चन में नहीं आता। अब बड़े में आता है तो आपको डिटेल में सोल्यूशन करके दिखाना होगा, ठीक है ना? लीनियर इक्वेशंस बना के उन्हें सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है ना? आगे बढ़ते हैं। 3.2 में किसी को कोई डाउट है क्या? ठीक,
नो सर।
देखिए 3.2 में कुछ बच्चों को डाउट है, बता रहा हूं। तो 3.2 में जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, थर्ड दिख रहा होगा, उसमें कंपैरिजन मतलब, अ, वही बताना है कि pair of linear equation consistent है या इनकंसिस्टेंट है। क्या कंसिस्टेंट इनकंसिस्टेंट का मतलब समझते हैं सब लोग? कंसिस्टेंट का मतलब क्या होता है? हम्म,
सर जिसके एटलीस्ट वन सॉल्यूशन हो।
क्या बोल रहे हैं? कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट का मतलब क्या होता है? नहीं आइडिया है? देखो जिनको नहीं आइडिया वो देखें कल। देखो solution of a pair of linear equation का मतलब क्या होता है ये पता है सबको? Solution of a pair of linear equation, इस लाइन इसका मतलब क्या होता है?
क्या होता है? Solution of pair of linear equation, इसका मतलब क्या होता है बताइए। देखो, S solution of pair of linear equation का मतलब होता है ऐसे एक्स और वाई के कोऑर्डिनेट जो दोनों के दोनों इक्वेशन को एक ही टाइम पर सेटिस्फाई करें। नहीं समझे बात? समझ गए? क्या समझे? देखो, जब दो लाइन एक दूसरे को काटती है तो ये जो पॉइंट होता है जो कि इस लाइन पर भी आ रहा है, इस लाइन पर आ रहा है, यही इसका सोल्यूशन है। अब पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन इसलिए क्योंकि एक लाइन ये रही, एक लाइन ये रही, दोनों के दोनों लाइन पर आ रहा है ना ये पॉइंट। ऐसा पॉइंट जो दोनों लाइन पर आए वही solution of pair of linear equation in two variable कहलाता है। ठीक है, अब अगर ऐसे pair of linear equation line है जिनका सोल्यूशन हो तो उन्हें हम बोलेंगे कंसिस्टेंट, अगर सोल्यूशन नहीं होगा तो हम बोलेंगे इनकंसिस्टेंट। समझ गए बात? तो अब बताओ, जब दो लाइन एक दूसरे को काटेगी तो कंसिस्टेंट होगी कि नहीं होगी? होगी। पैरेलल है तब होगी, और जब कोइंसिडेंट है तो होगी नहीं होगी? होगी, क्योंकि इस बार सोल्यूशन तो है। हमें ये थोड़ी कहा एक सोल्यूशन हो, दस हो, पचास हो, कितना हो, हमें तो ये कहा सोल्यूशन है या नहीं। अगर सोल्यूशन है तो कंसिस्टेंट, नहीं है तो इनकंसिस्टेंट। तो जब दो लाइन एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाती है तो सारे के सारे पॉइंट एक ही लाइन पर आने लगते हैं। पहली लाइन के जो पॉइंट्स होते हैं वो दूसरी लाइन के भी सारे पॉइंट्स होते हैं, यानी कि पहले लाइन के जितने सोल्यूशन होते हैं दूसरे के भी उतने होते हैं। और एक लाइन के कितने सोल्यूशन होते हैं? Infinite many solution. Line segment के फाइनाइट मेनी सोल्यूशन हो सकते हैं, ठीक है ना। तो अब देखो, किसी को कोई डाउट? तो
नो सर.
थर्ड में, थर्ड में थर्ड देखो, थर्ड में थर्ड देखना है ना, क्या दिया है? Three by two x, three by two x plus five by three y, five by three y is equal to seven. सब लोग अपनी अपनी डेस्क वर्क भी सॉल्व करना चालू कर दें। बस मैं इसके बाद रिवीजन कराऊँगा कंस्ट्रक्शन का और, ठीक है, और फिर हम लोग डेस्क वर्क भी लगाते रहेंगे अब, ठीक है। Nine x minus ten y equal to fourteen था, sorry, nine x minus ten y equal to fourteen. अब देखो, इन्हें कंपेयर करना है ना, तो अगर ये हम लोग ये बात चेक कर ले कंसिस्टेंसी इनकंसिस्टेंसी के लिए कि pair of linear equation coincident का केस है, पैरेलल का है या इंटरसेक्शन का है। अगर हम चेक कर लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कंसिस्टेंट है कि नहीं है, ठीक है।
तो देखो अब ए, ये इसमें A one upon A two निकालो, A one upon A two क्या हो जाएगा, three by two divided by nine, क्या आएगा, थ्री से नाइन कैंसिल हो जाएगा, थ्री यानी कि वन अपॉन सिक्स ये आया, ठीक है। इसी तरह आप क्या निकालोगे, B one upon B two निकालो, क्या आ जाएगा, five by three upon minus ten, minus ten है ना, ठीक है। इसको कैंसिल करो, फाइव से टेन गया टू, क्या आया, माइनस वन अपॉन सिक्स। क्या ये दोनों बराबर हैं? बराबर है क्या वन अपॉन सिक्स और माइनस वन अपॉन सिक्स? नहीं है ना। Since one upon six is not equal to minus one upon six, this implies that A one upon A two is not equal to B one upon B two. So pair of equation is, pair of equation are representing pair of intersecting lines, intersecting line. So it is, it having solution, so it is consistent, ठीक है ना। So it have solution, unique solution, unique solution and consistent, ठीक है। बहुत बेसिक सी चीज है। नेक्स्ट देखो, तो क्वेश्चन नंबर फोर में पूछना है कुछ, फोर या, अ, फाइव में, फोर या five, five, question number five देखो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, <clears throat> बहुत इजी होते हैं ये क्वेश्चन। ये देखो मैथ के क्वेश्चन आपके सामने रैंडमली कोई पूछा जाए और आप लगा लो, इसकी गारंटी इस बात पर डिपेंड करती है कि आप कितना ज्यादा वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस को लगाया है आपने। हमेशा कोशिश करिए अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस को कई बार लगाएँ, तो इससे आपके दिमाग में वो मैप क्रिएट हो जाता है, जिससे इस बात की प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है कि किसी ऐसे क्वेश्चन का सामना हो जिसको आप ना कर पाए, ठीक है। तो हमेशा नए क्वेश्चंस को सॉल्व इसीलिए प्रैक्टिस किया जाता है मैथ्स में ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। Half the perimeter of rectangle rectangular garden whose length is 4 meter more than its width 36 meter, find the dimension of a garden. देखो एक रेक्टेंगुलर गार्डन है, ठीक है, half the perimeter of rectangular garden. अब देखो इसमें लेंथ और ब्रेथ नहीं दिया ना, let the length is x and breadth is y, ठीक है। अब देखो कैसे करेंगे, क्या बोला है, half the perimeter, half of the perimeter is.
36 36 मीटर। कैसे पता मुझे ये लिखा है? देखो क्वेश्चन में ये बोला है कि एक ऐसा रेक्टेंगल है जिसकी पैरामीटर जिसकी पैरामीटर 36 मीटर है और उस रेक्टेंगल का जो लेंथ है whose length is 4 metre more than its width, है ना? तो ये बोला है एक इस तरह का रेक्टेंगल है जिसकी लेंथ और ब्रेथ, लेंथ जो है 4 मीटर ज्यादा है विड्थ से, और उस रेक्टेंगल का पैरामीटर का आधा 36 मीटर के बराबर है। ये लाइन लिखी है पूरी, फिर से सुन लो। एक रेक्टेंगल ऐसा है जिसकी विड्थ, जिसकी लेंथ 4 मीटर ज्यादा है विड्थ से, और हम लोग को ये भी दिया है कि उसका जो पैरामीटर का हाफ है वो 36 मीटर के बराबर है, यानी कि 1 by two of P is equal to 36 metre. अब पैरामीटर का फॉर्मूला क्या होता है? पैरामीटर का फॉर्मूला होता है 1 by two of 2 times of L plus B is equal to 36 metre. अब एल और बी की वैल्यू कितनी है? एक्स और वाई, एक्स प्लस वाई, ठीक है। 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा तो क्या आया? X plus Y is equal to 36 metre को इधर भेज दो, minus thirty six metre equal to zero. ये हो गया पहला इक्वेशन। और दूसरा रिलेशन क्या दिया है कि जो लेंथ है, जो लेंथ है, जो लेंथ है, जो लेंथ है वो 4 मीटर ज्यादा है किससे? विड्थ से। तो length, length is 4 metre more, ये रहा मोर इन विड्थ। हो गया सॉल्व। तो बन गए दो इक्वेशन, एक ये रहा, दूसरा ये रहा। तो इस तरह से करेंगे हम इस, इस क्वेश्चन को। दोनों इक्वेशन रेडी हो गए, फिर इसे सॉल्व कर देंगे। आया क्वेश्चन समझ में? क्वेश्चन समझना चैलेंज होता है बस इसमें, समझ गए बात, और कुछ नहीं है। और देखिए क्वेश्चन नंबर, और कुछ पूछना है? सिक्स, सिक्स या सेवन? सिक्स। देखो, given the linear equation this, write another linear equation whose variable such that the geometrical representation of pair is formed. बहुत आसान है यार ये तो। एक बात बताओ, ये वाला जो पढ़ा आपने कि a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2, कब होता है? इंटरसेक्ट होता है। अब मान लो मैंने एक इक्वेशन लिख दिया।
A one x plus b one y plus c one equal to zero. मैं कहा, अब तुम अपना दिमाग लगाओ, मान लो इसके, इसको ऐसे लिख दिया three x plus two y plus four equal to zero. मैं कहा अनदर इक्वेशन तुम लिखो, कौन सा? A two x plus b two y plus c two equal to zero. मैं कहा इसमें ए टू बी टू और सी टू की वैल्यू आप अपनी चॉइस से डाल सकते हो, चाहो तो थ्री टू फोर ही ले लेना, आपकी मर्जी है, कुछ भी ले सकते हो। बट अगर मैं कहूं कि ये अनदर इक्वेशन, पहला इक्वेशन तो ये रहा, दूसरा तुम इसकी इसकी मदद से बनाओगे a two b two c two की वैल्यू से। अब अगर तुम इसमें तुम नया इक्वेशन बना रहे हो, मैं अगर तुमको बोल दिया कि वो इंटरसेक्टिंग बनाने है, आपको क्या बनाना है, इंटरसेक्टिंग, तो आप ए टू बी टू की वैल्यू ऐसी लोगे ना जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करे, नहीं तभी ना वो दोनों इंटरसेक्ट करेंगे, वरना कर जाएँगे। इंटरसेक्ट कराने के लिए हमें ऐसा कोई वैल्यू लेना पड़ेगा जिनका रेशियो बराबर ना आए, यानी कि ऐसे ऐसे ए, ए वन की वैल्यू तो थ्री है, तो दूसरा नंबर ए टू तुम कुछ भी ले लो, मान लो तुमने ले लिया सिक्स, क्या ले लिया सिक्स एक्स, अब तो थ्री से सिक्स को डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा वन अपॉइंट टू, थ्री से सिक्स, थ्री अपॉन सिक्स करेंगे वन अपॉइंट टू। तो अब हमें बी वन की वैल्यू कितनी है टू, तो हमें बी टू की वैल्यू ऐसी लेनी है कि आंसर वन अपॉइंट टू ना आए, क्योंकि ये दोनों बराबर नहीं करना है ना। अगर तुम बी टू की वैल्यू मान लो ले लिए फोर, तो टू अपॉन फोर करोगे तो वन अपॉइंट टू इसका भी आने लगा, दोनों बराबर हो गए तो इंटरसेक्ट होंगे नहीं होंगे। तो तुम्हें एक नंबर तो अपने से ले लिया, दूसरा नंबर ऐसा लेना है कि आंसर वो ना आए, तो फोर के अलावा कोई भी नंबर ले लो, सिक्स ले लो, और सी टू की वैल्यू आप कुछ भी ले सकते हो। अब बताओ ये दोनों इक्वेशन आपस में इंटरसेक्टिंग है या नहीं है? है ना, बस यही करना है। लेकिन एक बात बताओ, जब पैरेलल होता है, पैरेलल का केस क्या होता है, A one upon B one is equal to A two upon B one upon B two, है ना, यही होता है पैरेलल में, बस not equal to C one upon C two, यानी कि ए वन,
सर वहाँ पे A one upon A two होगा ना?
हाँ A one upon A two होगा, sorry A one upon A two, सब एक ही जैसा है, A one upon A two, B one upon B two. अब देखो मान लो पहला इक्वेशन तुमने यही बनाया, तो दूसरा इक्वेशन ऐसा बनाना है कि आपस में क्या हो, पैरेलल हो, यानी कि पहला नंबर कुछ भी ले लो तुम, पहला नंबर थ्री के, अब ऐसा पहला नंबर मान लो तुमने ले लिया नाइन एक्स, इस ए टू की जगह क्या ले लिया नाइन, तो थ्री अपॉन नाइन करोगे तो क्या आएगा वन अपॉन थ्री। तो अब तुमको बी टू की वैल्यू ऐसी लेनी है, बी टू की वैल्यू ऐसी लेनी है कि आंसर वन अपॉन थ्री आए, तो टू में क्या, टू, टू अपॉन क्या करे कि वन अपॉन थ्री आ जाए, सिक्स, सिक्स वाई। तो देखो दोनों बराबर हो गए। अब बताओ सी वन सी टू को बराबर रखना है क्या, तो फोर अपॉन क्या करेंगे तो वन अपॉन थ्री आएगा, ट्वेल्व, यानी कि ट्वेल्व नहीं रखना तो क्या रख दे, कुछ भी रख दो, इलेवन रख दो। ये देखो, ये दोनों पेयर इक्वेशन आपस में क्या है, पैरेलल। समझ में आया कैसे करते हैं? सिंपल सी चीज है, एक लाइन का है। आया? क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, सेवन देखो, draw the graph of the equation x minus y plus one and three x plus two y minus twelve equal to zero. Determine the coordinate of the vertices of a triangle formed by these lines and x axis shade the triangular region. क्या करना है हम लोग को, दिए गए पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन से ग्राफ बनाना है and draw, draw the, determine the coordinate of the vertices of the triangle. आसान है ये क्वेश्चन, देखो कैसे करोगे, जल्दी जल्दी देखना, बहुत ब्रीफ में करूँगा मैं इस क्वेश्चन को। 3.2 में क्वेश्चन नंबर 7 लगा रहा हूँ ये, ठीक है। हमें इसका ग्राफ बनाना है पहले तो, और फिर जो ट्रायंगल बन के आएगा उसके तीनों कोऑर्डिनेट बताने हैं। तो कैसे करेंगे, पहले इस इक्वेशन के लिए देख लो, इसके लिए टेबल बना लो, तीन वैल्यूज निकाल लो। क्या क्या आएगा, जब x की वैल्यू जीरो लेंगे तो y की वैल्यू वन, एंड जब y की वैल्यू जीरो लेंगे तो x की, y की वैल्यू जीरो लेंगे तो x की वैल्यू माइनस वन, दो वैल्यू आ गई। और जब x की वैल्यू मान लो आपने ले लिया, आ, मान लो y की वैल्यू आपने ले ली minus one, okay, minus one ले लो, चाहो तो प्लस वन ले लेते, क्या प्लस वन ले लें, वो तो ले चुके हैं। तो x की वैल्यू ले लो एक बार, इसमें टू ले लो, ठीक है, x की वैल्यू टू ले लो, टू प्लस वन थ्री, उधर गया माइनस थ्री तो इधर आएगा प्लस थ्री, आ गया इसके तीन कोऑर्डिनेट, और तीन कोऑर्डिनेट इसके निकाल लेते हैं। जब x की वैल्यू जीरो लेंगे, x की वैल्यू जीरो लेंगे तो माइनस ट्वेल्व उधर जाएगा और ये सिक्स आ जाएगा। और जब y की वैल्यू जीरो लेंगे, है ना, तो ये पूरा जीरो हो जाएगा और ये माइनस ट्वेल्व उधर जाएगा, थ्री से ट्वेल्व कैंसिल हो जाएगा, फोर आ जाएगा, ठीक है। और जब x की वैल्यू आप ले लेंगे थ्री और इसमें कैंसिल कर दीजिए टू टाइम्स, जब x की वैल्यू टू ले लेंगे, थ्री टू जा six, minus twelve and six, minus six उधर गया प्लस सिक्स, टू से सिक्स, सिक्स से टू डिवाइड हो गया थ्री आ गया। अब इसको प्लॉट कर दो फिगर को, ठीक है।
वन यूनिट है ना? स्केल हमारा लिख देंगे एक्स एक्सिस वन वन ये जो वन यूनिट वन क्या बोल रहे हैं इसमें? X axis one block is equal to one unit one unit आप मान रहे हो, क्योंकि सेंटीमीटर वगैरह कुछ नहीं दिया है इसलिए। ठीक है ना? तो जो ब्लॉक्स हैं उसको तो हमारा इसको प्लॉट कर लो। One two three four five six one two three four five six one two three four five six one two three four five अब देखो ज़ीरो वन एक्स की वैल्यू ज़ीरो वाई की वैल्यू वन ये रहा पॉइंट एक्स की वैल्यू माइनस वन वाई की वैल्यू ज़ीरो ये रहा। एक्स की वैल्यू टू वाई की वैल्यू थ्री ये रहा। तो ये हो गए तीनों पॉइंट इधर से ले जाओ ऐसे। बन गया पहला। अब इस वाले को प्लॉट करो एक्स की वैल्यू ज़ीरो वाई की वैल्यू सिक्स ये। एक्स की वैल्यू फोर वाई की वैल्यू ज़ीरो ये। और x की वैल्यू टू वाई की वैल्यू थ्री ये रहा। ये तीनों पॉइंट आएँगे। तो ये आएगा आपका फिगर। आ गया? आ गया ना? ट्रायंगल बनता हुआ दिख रहा है? ये। दिख गया ट्रायंगल? दिख गया? अब इसके इस कोऑर्डिनेट इस कोऑर्डिनेट और इस कोऑर्डिनेट की वैल्यू बतानी है। बताओ इस कोऑर्डिनेट की वैल्यू कितनी है? एक्स एक्सिस पर कितना है? फोर और वाई पर ज़ीरो। तो ये एक इस कोऑर्डिनेट का नाम ए दे दो। इस कोऑर्डिनेट का नाम बी दे दो। एक्स पर टू वाई पर थ्री। ये कितना है? एक्स पर minus one C minus one Y पर ज़ीरो। आगे तीनों कोऑर्डिनेट बस यही करना था। इसमें लेंदी प्रोसेस क्या है? लेंदी कुछ नहीं है, बस ये जो काम मैंने डायरेक्ट किया ना, आपको करके दिखाना है कि x की let x equal to zero then y equal to this let this वो तीनों काम करेंगे, फिर ये लास्ट में टेबल बनाएँगे। मैंने डायरेक्ट अपने दिमाग में सॉल्व करके टेबल बना दिया है, ठीक है ना? <clears throat> और फिर ये ग्राफ बन गया। कितना आसान है ना? आगे बढ़ते हैं। 3.3 में देखिए तो 3.3 में कुछ पूछना है? ठीक। सो, कल तक मैंने सब्स्टिट्यूशन मेथड के बारे में बताया था ठीक है?
अब देखो, कल तक मैंने सब्स्टिट्यूशन मेथड के बारे में बताया था, ठीक है? आज मैं एलिमिनेशन एंड क्रॉस मल्टीप्लिकेशन बताऊँगा और इस टॉपिक को यहाँ कंप्लीट करूँगा और फिर आप लोग जो जो होमवर्क दूँगा वो करके भेजेंगे, ठीक है ना? तो आज हम लोग पहले एलिमिनेशन मेथड समझेंगे। देखो, सब्स्टिट्यूट करना और एलिमिनेट करने में बहुत थोड़ा सा अंतर होता है। सब्स्टिट्यूट करने में कोई एक को हम दूसरे की जगह देते हैं, ठीक है, लेकिन एलिमिनेट करते वक्त किसी एक को हटा ही देते हैं सीधे, ठीक है। जैसे अगर आपके पास ऐसे जब सब्स्टिट्यूट करने का काम था, जैसे आप में से कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनकी मान लो मुझे जरूरत है, ठीक है, उनमें जिनको बुलाया वो नहीं आया तो मैंने उनके बदले किसी और को बुला लिया और अपना काम कर लिया, तो सब्स्टिट्यूट कर दिया। लेकिन अगर आप में से किसी को बुलाया और वो नहीं आया तो मैंने उसको इग्नोर कर दिया कि मत आओ, जाओ घर पे बैठो, ठीक है, मेरा काम हो जाएगा फिर भी। तो इसको बोल देंगे एलिमिनेट करना, एलिमिनेशन, बाहर कर देना, किसी भी चीज को बाहर कर देना, निकाल देना, बर्खास्त कर देना, ठीक है ना। तो ये हो गया एलिमिनेट करना, ठीक है। तो जैसे कि मान लो आपके पास एक पेयर ऑफ इक्वेशन हो, हम्म, जैसे कि ये वाला देखो, मान लो ये इक्वेशन है। एलिमिनेट सब्स्टिट्यूशन में क्या करते थे, किसी एक इक्वेशन को किसी एक इक्वेशन में x को इधर ही रहने देते, y को उधर ले जाते, या y को इधर रहने देते, x को उधर ले जाते, फिर उस इक्वेशन का इस्तेमाल दूसरे वाले इक्वेशन में कर लेते थे, तो y हट जाता, मतलब दोनों जगह x आ जाता था या दोनों जगह y आ जाता था, ऐसा होता, मतलब किसी एक को उसकी दूसरे की जगह दे देते, है ना, x y में से किसी एक की मदद लेके दूसरे की जगह पे रख देते थे। लेकिन एलिमिनेशन में ऐसा नहीं होता। एलिमिनेट में हमें ये देखना है कि y को हटाना है, है क्वेश्चन? हाँ सही है, y और x कैसे कट जाएँगे? ये प्लस के दोनों, ये माइनस के, नहीं कटते, नहीं कटते। अगर नहीं कटते तो कौन सा केस होता फिर ये? अगर मान लो, ठीक है क्वेश्चन अच्छा है, मान लो यहाँ प्लस दिया होता तो आपके दिमाग में क्या आता कि ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, फिर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन क्या रिप्रेजेंट करता है? दो लाइनों को। अगर दोनों जगह यहाँ भी प्लस होता है, यहाँ भी प्लस, यहाँ भी प्लस, यहाँ भी प्लस, तो आप क्या समझते हैं इस फिगर से, इस पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन से क्या कंक्लूजन निकालते हैं कि ये किस टाइप की लाइनों को रिप्रेजेंट कर रहा है?
पैरेलल लाइंस को। A one upon A two is equal to B one upon B two but not equal to C one upon C two तो पैरेलल हो जाता है ये, समझ गए? हमेशा दो दो पेयर ऑफ़ लीनियर इक्वेशन आए तो दिमाग में पहली चीज़ आ जानी चाहिए डायग्राम की दो लाइन है। अब उनके कोफिशिएंट्स को ध्यान में रख के तुरंत आप जज कर लो कि वो पैरेलल है कोइंसिडेंट है या इंटरसेक्टिंग है। समझ गए? इतना काम तुरंत करना है अब अब से। तो दो इक्वेशन लिख दिया, तुरंत जज कर लो कि ये दो फिगर दो लाइनें हैं और दोनों लाइन कट हो रही है, नहीं हो रही है, हम लोग को जज करने आता है। ठीक है? वो ट्रिक है, एक तरह का आपके पास चाबी है जिससे आप ताला खोल सकते हैं। तो अब इलिमिनेशन के काम में हम लोग ये करते हैं कि ये देखते हैं, इलिमिनेशन का काम करने का बस दो बातों का ध्यान रखना। पहली बात, जिस चीज़ को इलिमिनेट करना चाहते हो, जैसे मैं यहाँ y को एलिमिनेट करना चाहता हूँ तो उसका जो कोफिशिएंट है वो सेम होना चाहिए। ठीक है? अब बताओ y का कोफिशिएंट यहाँ क्या है? मतलब कहने वाला कोफिशिएंट पार्ट नहीं, उसका न्यूमरल पार्ट समझ लो, न्यूमरल पार्ट समझ लो। और दूसरी चीज़ साइन अपोजिट होना चाहिए। कहने का मतलब y के यहाँ बगल में भी वन है, यहाँ भी वन है, लेकिन यहाँ माइनस का वन है और यहाँ प्लस का वन है। तो देखो न्यूमरल तो दोनों में सेम है, वन वन, बट साइन अलग है दोनों में, एक में प्लस एक में माइनस। तो हमारा एलिमिनेशन का काम आसानी से हो जाएगा। दोनों इक्वेशन को क्या करना है, ऐड कर दो। जब ऐड करोगे y से माइनस वाई कट जाएगा, x plus x two x और minus fourteen and minus four minus eighteen equal to zero. अब इसको उधर भेजोगे तो x इक्वल टू नाइन आ गया, आ गया ना x इक्वल टू नाइन। अब इस x इक्वल टू नाइन को उठा के इनमें से किसी भी एक में रख दो, किसी में भी रख दो, चाहो इसमें रख दो चाहे इसमें रख दो। तो मैं इसमें रख रहा हूँ x minus sorry nine minus y minus four equal to zero. तो minus four and minus nine मिलके कितना हो जाएगा, प्लस फाइव, और प्लस फाइव उधर जाएगा तो माइनस फाइव, और माइनस से minus cancel, y is equal to five. हो गया सॉल्व। तो ऐसे करते एलिमिनेशन का काम। पहले देखो कि जिस चीज़ को हटा, मैं चाहूँ तो एक्स को हटाना चाहता हूँ। अब देखो अगर मान लो मेरी इच्छा होती कि एक्स को हटाऊं, तो देखो न्यूमरल पार्ट दोनों के आगे वन वन है, बट क्या साइन दोनों का ऑपोजिट है क्या? नहीं है ना। तो हम क्या करेंगे, साइन ऑपोजिट बना देंगे। कैसे? हम प्लस की जगह यहाँ क्या कर देंगे, माइनस का काम, तो सबका साइन चेंज हो जाएगा। माइन यहाँ प्लस का माइनस हो गया, यहाँ प्लस हो जाएगा और यहाँ प्लस हो जाएगा। समझ गए बात? अब देखो x का क्या हो गया, माइनस एक्स, ठीक है ना। अब साइन ऑपोजिट हो गया तो अब हम सॉल्व कर देंगे आगे, ठीक है। इस तरह का ध्यान रखा जाता है। एक और सवाल देखो, तो पहले कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क्स कर, मार्क करा रहा हूं, वो कर लीजिए। जिन लोगों के पास बुक नहीं है वो लिख लीजिए।
कल 3.3 के क्वेश्चन दिए थे क्या करने को? 3.3 के लग गए सारे क्वेश्चन?
Yes sir.
ठीक है। तो 3.3 में क्वेश्चन नंबर 3 बोला था मैंने। 3.3 में क्वेश्चन नंबर 3 में जितने भी वर्ड प्रॉब्लम है उनके इक्वेशन बनाने थे, बनाए? सॉल्व करने आते हैं सब्स्टिट्यूशन से, सब्स्टिट्यूशन से, ठीक है। एलिमिनेशन पे आइए। एलिमिनेशन में एक तो एग्जाम्पल नंबर 13 इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्पल नंबर 13, ठीक है। समय का अभाव है इसलिए मैं पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क करा रहा हूं, बाकी डिस्कशन चलता रहेगा, ठीक है ना। एग्जाम्पल नंबर 13 और फिर एक्सरसाइज 3.4 में क्वेश्चन नंबर 2, उसमें 5 क्वेश्चंस हैं वर्ड प्रॉब्लम के, ठीक है ना। ये पाँचों क्वेश्चन है ना, तो बस ये 5 क्वेश्चन वर्ड प्रॉब्लम के देखना है, क्योंकि इसमें क्वेश्चन नंबर 1 में भी आप इक्वेशन बना के सॉल्व करना है, इससे अच्छा 2 वाले ही का ही इक्वेशन बना, बनाओ और फिर सॉल्व करने की कोशिश करो। तो पाँचों क्वेश्चन लगाना नहीं है, लगाना कैसे है? 5 क्वेश्चन में से सबका इक्वेशन तो सबके बनाने हैं, वर्ड प्रॉब्लम में इक्वेशन सबका बनाना है, ठीक है। जो भी वर्ड प्रॉब्लम दिखे इक्वेशन सबके बनाने हैं, ठीक है। सॉल्व सैंपल के लिए दो, एक या दो तो लगा लिया, दो लगा लेंगे, मोर देन इनफ है, और सिर्फ इक्वेशन बनाने हैं, ठीक है। और अब ध्यान देना, तो इक्वेशन बनाइए और दो क्वेश्चन एलिमिनेशन मेथड से प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। इतना आपके लिए मोर देन इनफ है। बस आपको मेन चैलेंज ये है कि इक्वेशन बनाने आएगा तब आप सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो ये बेसिक सी चीज है एलिमिनेशन पे जो अभी बताया, एलिमिनेशन का काम कैसे होता है। तो एलिमिनेशन में 2 मिनट का समय बचा है, तो 2 मिनट में मैं एग्जाम्पल नंबर 13 एक्सप्लेन करना पसंद करूँगा, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर 13 एक इंपॉर्टेंट है, तो देख लो अपनी अपनी बुक में एग्जाम्पल नंबर 13 देखना। The sum of a two-digit number and the number obtained by reversing the digit is 66. If the digit of a number is differ by 2, find the number. How many such numbers are there? देखो बहुत अच्छी सी चीज है ये, बहुत सिंपल सी चीज है, लॉजिक लगाना अपना। हर दो डिजिट का नंबर, जैसे 23 है उसको 2 इंटू टेन प्लस थ्री लिख सकते हैं, 98 है इसको 9 इंटू टेन प्लस थ्री लिख सकते हैं, यानी कि जो भी दो डिजिट प्लस एट लिख सकते हैं, यानी कि जो भी दो डिजिट का नंबर होगा पहले डिजिट को 10 से करो और दूसरे को ऐड कर दो। अगर कोई 3 डिजिट का नंबर है 9999, तो क्या करोगे, 9 into hundred plus nine into ten plus nine.
है ना? यानी कि जितने भी डिजिट का नंबर होता है उसके उस डिजिट को उसके प्लेस से मल्टीप्लाई कर दो। जैसे unit place, tens place, hundred place. ये वाला नाइन हंड्रेड प्लेस से है ना, तो इस नाइन को हंड्रेड से किया। ये वाला नाइन टेन प्लेस पर है तो इसको टेन से किया। ये वाला नाइन यूनिट प्लेस पर है तो इसको वन से मल्टीप्लाई किया, नाइन इंटू वन नाइन। इसी तरह नाइनटी एट ना ट्वेंटी थ्री में ये टू टेन प्लेस पर है तो टेन से मल्टीप्लाई किया। इकाई दहाई होता है ना, इकाई दहाई सैकड़ा, उसी तरह यूनिट टेंस हंड्रेड होता है ना, वही वाला। तो थ्री को किससे करेंगे? यूनिट प्लेस वन से, तो थ्री इंटू वन। टू को किससे करेंगे? टेन से। तो ये इस तरह से स्ट्रक्चर बनता है। यानी कि कोई भी डिजिट अगर ए और बी दो डिजिट का नंबर है तो ए को हम लोग A into ten plus B लिख सकते हैं। हम्म, तो यही कह रहा है, ठीक है। अब देखो क्या बोला कि दो डिजिट का कोई एक नंबर है, मैं बस इसके ज्यादा डिस्कशन अगर ना भी हो पाए तो आप एग्जांपल नंबर थर्टीन खुद देखिएगा, ठीक है ना। अभी मैं कोशिश करूंगा। तो दो डिजिट का नंबर था, ठीक है ना, ए बी, उसको रिवर्स कर देंगे तो क्या बन जाएगा? बी ए। तो B into ten plus A B A हो जाएगा ये। अब ये कहा कि 26 को 62 बना दिया गया, 26 को क्या बना दिया? 62। तो दोनों के बीच कोई गैप होगा ना, यानी कि A B minus B A करेंगे तो कुछ आएगा ना, वही दिया है आपकी बुक में कि दो डिजिट का नंबर था उसको रिवर्स कर दिया गया तो बी ए बन गया, उन दोनों के।